Hi my dear students, welcome back to my YouTube channel Avadhesh branded classes. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता है। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पार्ट सेवन यानी कि chemistry कक्षा बारह डी और एफ ब्लॉक के तत्वों के ज़बरदस्त अट्ठारह न्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हर बार एग्जाम्स में आते ही आते। पहला नंबर प्रश्न दिया गया, संक्रमण तत्वों में फोर डी श्रेणी का तत्व है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सैंतालीस बी इसका राइट आंसर होगा। दूसरा नंबर प्रश्न दिया गया है, एक संक्रमण धातु की अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था प्राप्त करने में कौन से इलेक्ट्रॉन मुक्त होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी N minus one D electron. तीसरा नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्न में संक्रमण धातु ऑक्साइड लौह चुंबकीय गुण दर्शाता है, तो इसमें आपको कौन सा करेक्ट आंसर करना है? सी आर ओ टू। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैं एक क्वेश्चन का एनालिसिस करने वाला हूं जो आप लोगों को बहुत ही सरल माध्यम से समझ में आ जाएगा। चौथा नंबर प्रश्न दिया गया है, संक्रमण धातु जो परिवर्तनशील अवस्था नहीं दर्शाती है वह है, तो इसमें कौन सा है? जिंक यानी जेडएन। पांचवा नंबर प्रश्न दिया गया है, इस संक्रमण तत्व का घनत्व उच्चतम है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ओस्मियम यानी कि ओ एस, इसका संकेत होता है ओस्मियम का। छठवां नंबर ऑलरेडी प्रश्न दे रखा है, निम्न में से प्रतिचुंबकीय है यानी कि स्कैंडियम थ्री प्लस यानी कि एस सी थ्री प्लस यानी धनायन जो है वो प्रतिचुंबकीय है, बाकी प्रतिचुंबकीय नहीं है, यानी cuprum two plus, neon two plus, magnesium two plus ये सभी प्रतिचुंबकीय नहीं हैं, जबकि इसमें एस सी यानी स्कैंडियम थ्री प्लस प्रतिचुंबकीय है। सातवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से अनुचुंबकीय कौन सा है? तो अनुचुंबकीय जो है वो है आपका अर्जेंटेनम यानी कि चांदी, जिसे आप लोग सिल्वर के नाम से जानते हो, ए जी प्लस। आठवां नंबर प्रश्न है, इस आयन का जलीय विलयन रंगहीन होता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? स्कैंडियम थ्री प्लस यानी एस सी थ्री प्लस। नौवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या शून्य है? तो जेड एन प्लस प्लस यानी कि जेड का जो मान होता है वो होता है तीस। दसवां नंबर प्रश्न दिया गया है, इस विन्यास का कोणीय चुंबकीय आघूर्ण दो दशमलव आठ चार बी एम होता है, तो डी की पावर फोर का चुंबकीय आघूर्ण मान दो दशमलव आठ चार बी एम होता है। ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्व उत्प्रेरकीय गुण दर्शाता है? तो एफ ई यानी फेरम, जिसे आप लोग फेरम के नाम से जानते हो यानी लोहा। बारहवां नंबर प्रश्न दिया गया है, रंगीन आयनों का निर्माण संभव होता है जब यौगिक में विद्यमान होते हैं, यानी क्या विद्यमान होते हैं? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। तेरहवां नंबर प्रश्न दिया गया है, जब मैंगनीज डाइऑक्साइड को के ओ एच के साथ गलित किया जाता है तब बनता है पोटेशियम मैंगनेट। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है।
चौदहवें नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्न तत्वों में से लैंथेनाइड तत्व है सी ई 2015 के पेपर में पूछा गया था और हो सकता है कि इस पर गैप देकर पूछ लिया जाए। पंद्रहवें नंबर प्रश्न है, लैंथेनाइड के निम्नलिखित में से कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था सभी में होती है? तो यानी धनायन की तीन। सोलहवां नंबर क्वेश्चन दिया गया है, लैंथेनाइड्स के परमाणु क्रमांक के बढ़ने के साथ परमाणुवीय त्रिज्या में कमी होती है, किंतु अपवाद है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ई यू व वाई बी। सत्रहवें नंबर प्रश्न दिया गया है, लैंथेनाइड संकुचन के कारण पश्च लैंथेनाइड्स में यानी कि क्या उपस्थित होता है? तो इसमें आयनन ऊर्जा अधिक हो जाती है, घनत्व उच्च हो जाता है, आयनिक त्रिज्या कम हो जाती है। ये तीनों इसका सही राइट आंसर होगा, यानी कि उपर्युक्त सभी आपको टिक करना है। लास्ट नंबर अठारहवां नंबर क्वेश्चन है, लैंथेनाइड आकुंचन का मुख्य कारण क्या होता है? यानी कि फोर एफ इलेक्ट्रॉन का दुर्बल परिरक्षण प्रभाव ही लैंथेनाइड आकुंचन का मेन रीजन होता है। तो I hope आप सभी लोगों को मैंने क्वेश्चन सहित सभी के आंसर बता दिया है। तो अब आगे वीडियो में बात करेंगे थोड़े से और जो लॉन्ग क्वेश्चंस के रूप में पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर को हम बहुत आसानी के साथ बहुत जल्दी से ख़त्म करने वाले हैं। तो फिर मिलेंगे ऐसी धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks watching for this video and subscribe bell icon press.